हमारे जीव जगत का जो निर्माण है पांच बुनियादी तत्वों से हुआ है। वे बुनियादी तत्व हैं आकाश, पृथ्वी, जल, वायु, अग्नि। इन पांचों का एक सही अनुपात में होना बहुत आवश्यक है, तभी कोई भी जीव निरोगी रह सकता है। इसके अनुपात में यदि परिवर्तन आता है तो रोग प्रवेश करते हैं। तो ये जो पांचों तत्व हैं ये किसी भी पशु, पक्षी, जीव, प्राणी, मनुष्य, वनस्पति सभी में ये सभी में ये पांचों तत्व रहते हैं। इनका किस तरह से महत्व है समय समय पर आपको ज्ञात कराते रहेंगे। फिर मिलते हैं।